नाइट्रोजन परिवार के ऑक्सीकरण अवस्था के बारे में हम जानेंगे। इसमें जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वह है N S two N P three, अर्थात यहाँ पर बाह्यतम कोश में पाँच इलेक्ट्रॉन हैं, तो यह अपना अष्टक पूरा करने के लिए या तो शेयरिंग करेगा, साझेदारी करके भी अपना अष्टक पूरा कर सकते हैं, या फिर तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके भी अपना अष्टक पूर्ण कर सकते हैं। तो इसमें जो मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट होता है माइनस थ्री पाया जाता है, क्योंकि बाह्यतम कोश में पाँच है, यदि वह तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो उसका अष्टक पूर्ण होता है। प्रायः सभी में माइनस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट पाया जाता है। नाइट्रोजन यहाँ पर कई प्रकार की ऑक्सीकरण अवस्था दर्शा सकते हैं, जैसे plus one, plus two, plus three, plus four, plus five. इसी प्रकार फास्फोरस में प्लस थ्री, प्लस फाइव है, arsenic plus three, antimony plus three, plus five, bismuth में प्लस थ्री और प्लस फाइव होता है। तो जैसे जैसे ऊपर से नीचे आते हैं तो ऊपर से नीचे आने पर यहाँ माइनस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट वाली जो क्षमता है किसी भी तत्व की इस परिवार में, तो वो थोड़ी कम होने लगती है, क्योंकि ऊपर से नीचे आते हैं तो धात्विक गुण में वृद्धि होती है, परमाणु आकार बढ़ता है, तो माइनस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट की जो प्रवृत्ति है वो यहाँ पर कम होने लगती है। यहाँ पर हम देखेंगे कि जो नाइट्रोजन है वो आकार में छोटा होता है, फास्फोरस भी आकार में छोटा होता है, उच्च ऋण विद्युतीय तत्व होते हैं। तो ये देखा गया है कि ये आयनिक नाइट्राइड बना सकते हैं। तो उच्च धन विद्युतीय जो तत्व होते हैं, लिथियम है, मैग्नीशियम है, इनके साथ मिलकर नाइट्राइड फॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ जैसे अगर लिथियम के साथ जब ये नाइट्राइड बनाते हैं तो देखिए lithium plus N two is equal to L I three N. Balance करने के लिए हम इसे कर सकते हैं three L I half N two, plus करेंगे तो बनेगा lithium nitride L I three N. इसी प्रकार यदि मैग्नीशियम का नाइट्राइड बनेगा तो three M G plus N two is equal to M G three N two, तो मैग्नीशियम नाइट्राइड हो गया। तो ये जो नाइट्राइड हैं ये आयनिक प्रकृति के होते हैं और लिथियम नाइट्राइड, मैग्नीशियम नाइट्राइड और कैल्शियम नाइट्राइड ये ज़्यादा स्थायी होते हैं। इसका कारण ये है नाइट्रोजन का आकार का छोटा होना, क्योंकि नाइट्रोजन आकार में छोटा होता है तो ये नाभिक के ज़्यादा आकर्षण से बंधे होते हैं, तो ये ज़्यादा स्थायी नाइट्राइड फॉर्म कर सकते हैं। नाइट्रोजन में माइनस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट प्राप्त करने के लिए बहुत अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, लगभग 2125 किलो जूल पर मोल ऊर्जा की यहाँ पर आवश्यकता होती है। तो nitrogen minus three oxidation state show कर सकते हैं और प्रायः इस परिवार में हमने देखा कि सभी तत्व minus three oxidation state show कर ही सकते हैं और नाइट्रोजन कई प्रकार के ऑक्सीडेशन स्टेट भी दर्शा सकते हैं अलग-अलग यौगिकों में। तो कुछ उदाहरण हम देखेंगे। तो जो हाइड्राजीन है एन टू एच फोर, इसमें माइनस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है नाइट्रोजन की।
हाइड्रोक्सिलेमिन NH2OH, इसमें माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट है। जो नाइट्राइड बनाते हैं वो minus three oxidation state show कर सकते हैं, जैसे हमने देखा कैल्शियम नाइट्राइड या लिथियम नाइट्राइड या मैग्नीशियम नाइट्राइड, तो ये सब में माइनस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट होता है। ऊपर से नीचे आते हैं तो हम ये देखते हैं कि प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा स्थायी हो जाती है और जो बिस्मथ होता है वो पेंटाफ्लोराइड बनाता है, B I F five bismuth pentafluoride, जो बहुत अधिक स्थायी होता है। जब हम ऊपर से नीचे आते हैं तो प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था ज़्यादा स्थायी पाई गई है। इसका कारण है अक्रिय युग्म प्रभाव। तो प्रायः देखा गया है कि जो पी ब्लॉक तत्व होते हैं उनके जो भारी तत्व होते हैं उनके बाह्यतम कोश के एन एस के दो इलेक्ट्रॉन अक्रिय जोड़े की तरह कार्य करते हैं, तो उसमें जो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो ज़्यादा स्थायी हो जाती है, क्योंकि जो एन एस के दो इलेक्ट्रॉन होते हैं वे बंध बनाने में भाग नहीं लेते हैं, अक्रिय जोड़े की तरह कार्य करते हैं। तो यहाँ पर बिस्मथ का जो फ्लोराइड है बी I F five वो ज़्यादा स्थायी है, वो भले ही बनता है लेकिन प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट वाले जो कंपाउंड्स होते हैं ज़्यादा स्थायित्व को दर्शाते हैं। तो अक्रिय युग्म प्रभाव में यही हम जानेंगे कि एन एस के जो दो इलेक्ट्रॉन है वह बंध बनाने में भाग नहीं लेते हैं। यहाँ पर एक प्रश्न बन सकता है कि nitrogen plus five oxidation state तो शो करते हैं लेकिन पेंटाहेलाइड नहीं बनाते हैं, जैसे एन सी एल फाइव या एन एफ फाइव ये नहीं बना पाते हैं। तो इसका कारण यही है कि नाइट्रोजन का जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखते हैं या नाइट्रोजन दूसरे आवर्त का तत्व है तो एन बराबर दो हम लिखते हैं, यानी उसमें एक एस कक्षक और तीन पी, अ, कक्षक होते हैं। तो यहाँ पर कुल चार कक्षक होते हैं। तो जब सहसंयोजकता का प्रसार होता है तो उसके लिए और कक्षक उपलब्ध नहीं होते, यहाँ पर डी कक्षक एब्सेंट होते हैं। तो सहसंयोजकता का जो प्रसार है वो आगे के कक्षक तक नहीं हो पाता है, इस कारण से ये पेंटाहेलाइड नहीं बनाते हैं। वहीं दूसरी ओर जो इस परिवार के भारी सदस्य होते हैं तो ऊपर से नीचे आने पर जो जिन तत्वों को हम देखेंगे सभी में डी ऑर्बिटल प्रेजेंट होता है। तो डी ऑर्बिटल उपस्थित होने के कारण इसमें सहसंयोजकता के प्रसार के लिए डी कक्षक उपलब्ध होता है। तो ये उच्च सहसंयोजक यौगिक भी बना सकते हैं, जैसे कि फास्फोरस यहाँ पर हेक्साफ्लोराइड के फॉर्म में भी देखा गया है पी एफ सिक्स एफ। तो यहाँ पर फास्फोरस उच्च सहसंयोजकता वाले कंपाउंड बना सकता है जिसमें कि छः सहसंयोजकता होती है, जैसे पी एफ सिक्स माइनस। तो यहाँ पर जितने भी और एलिमेंट्स हैं नाइट्रोजन के अलावा, इसमें देखा गया है कि ये पाँच एवं छः सहसंयोजकता वाले कंपाउंड भी बना सकते हैं। तो डी ऑर्बिटल प्रेजेंट होने के कारण ही ये इस प्रकार कर पाते हैं। तो किस प्रकार से कंपाउंड यहाँ पर फॉर्म हो रहे हैं, सबसे पहले नाइट्रोजन देख रहे हैं तो नाइट्रोजन पाँच सहसंयोजकता वाले कंपाउंड भी नहीं बनाता है और सिक्स सहसंयोजकता वाले कंपाउंड भी नहीं बना रहा है।
वहीं फॉस्फोरस पी एफ फाइव बना रहा है जहाँ पाँच सहसंयोजकता है, P C L five, P two O five ये सारे कंपाउंड बनाते हैं और छः संयोजकता वाले पी एफ सिक्स माइनस और P C L six minus बनाता है। इसी प्रकार आर्सेनिक ए एस एफ फाइव और A S two O five बनाते हैं और सिक्स संयोजकता के लिए A S F six minus बनाता है। इसी प्रकार एंटीमनी एस बी एफ फाइव और एस बी टू ओ फाइव बनाते हैं और सिक्स संयोजकता के लिए S B F six minus बनाते हैं। Bismuth B I F five बनाता है, छः सहसंयोजकता वाले कोई कंपाउंड बिस्मथ नहीं बना रहे। तो यहाँ पर हमने देखा कि किस प्रकार से अलग-अलग सहसंयोजकता के कंपाउंड ये बना सकते हैं डी ऑर्बिटल के प्रेजेंस के कारण, या हम कहें कि उच्च सहसंयोजकता वाले जो कंपाउंड है वो भी यहाँ पर बन सकते हैं। जो प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट है और प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है वो यहाँ कॉमन होता है। तो प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट वाले जितने भी कंपाउंड्स होते हैं वे सभी सहसंयोजक प्रकृति के होते हैं, जबकि प्लस थ्री जो ऑक्सीडेशन स्टेट वाले कंपाउंड बनते हैं वे आयनिक प्रकृति के भी होते हैं और सहसंयोजक प्रकृति के भी होते हैं। तो कुछ उदाहरण हम देखेंगे कि यदि प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है तो जो आयनिक यौगिक बनेंगे वे होते हैं यहाँ पर B I F three, S B F three प्रकार का। और कुछ उदाहरण हम सहसंयोजक के देखेंगे तो सहसंयोजक जो कंपाउंड है उसमें N C L three, P C L three, A S C L three. यहाँ जब हम ऊपर से नीचे आते हैं वर्ग में तो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ता है और प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट कम होता जाता है। ऊपर से नीचे आने पर चूँकि आकार बढ़ता है तो धात्विक प्रकृति बढ़ती है और यहाँ पर हम कह सकते हैं कि आयनिक बंध बनाने की प्रवृत्ति भी बढ़ेगी, क्योंकि हमने ये देखा कि प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट वाले जो कंपाउंड होते हैं वो केवल सहसंयोजक यौगिक बनाते हैं। तो जब हम ऊपर से नीचे आते हैं तो चूँकि प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा स्थायी होता है तो यहाँ आयनिक यौगिक बनाने की प्रवृत्ति भी ज़्यादा होती है और धात्विक गुण भी बढ़ता जाता है। नाइट्रोजन के कुछ असामान्य व्यवहार हैं, उसके कारण है कि नाइट्रोजन अत्यंत छोटे आकार का होता है। इसमें नाइट्रोजन ट्रिपल बॉन्ड भी बनाता है, एन टू द्विपरमाणु कणों के रूप में पाया जाता है। इसकी ऋण विद्युतता उच्च होती है, आयनन ऊर्जा का मान भी उच्च होता है। इसमें नाइट्राइड बनाने की प्रवृत्ति भी पाई जाती है और एन एन ट्रिपल बॉन्ड के रूप में जुड़े होते हैं। तो चूँकि एन एन ट्रिपल बॉन्ड के रूप में जुड़े होते हैं तो यहाँ पर बंध वियोजन ऊर्जा का मान भी बहुत अधिक होता है। यहाँ पर डी कक्षक एब्सेंट होते हैं। तो नाइट्रोजन के बाद जितने भी तत्व होते हैं तो उसमें अतिव्यापन की जो सीमा होती है वो थोड़ी कम हो जाती है, इसलिए वे P pi P pi bonding नहीं कर पाते हैं।
Nitrogen P pi P pi अतिव्यापन करता है या P pi P pi bond बना सकता है, इसलिए यहाँ पर हम देखते हैं कि नाइट्रोजन N2 के रूप में होता है और N और N के बीच में पी पाई पी पाई बंध बनता है। जबकि बाकी जितने भी तत्व होते हैं, जब हम ऊपर से नीचे आते हैं तो चूँकि आकार बढ़ता है तो आकार बढ़ने के कारण इसमें जो पार्श्ववर्ती अतिव्यापन की जो सीमा होती है वो थोड़ी कम हो जाती है, तो पार्श्ववर्ती अतिव्यापन नहीं हो पाता है, तो ये P pi P pi bonding बनाने में सफल नहीं होते हैं। तो नाइट्रोजन यहाँ द्विपरमाणु अणु के रूप में पाया जाता है और फास्फोरस या बाकी जितने भी तत्व हैं वे सब चतुर्परमाणु के रूप में पाए जाते हैं, या इसमें अतिव्यापन की जो सीमा होती है वो कम हो जाती है क्योंकि इनका आकार बढ़ जाता है। नाइट्रोजन कई सारे अलग-अलग यौगिकों में अलग-अलग प्रकार के ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। तो यहाँ हम कुछ उदाहरण देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे अमोनिया। तो अमोनिया में जो नाइट्रोजन है वो minus three oxidation state, N two H four यानी हाइड्राजीन है, यहाँ पर इसका ऑक्सीडेशन स्टेट है minus two, hydroxylamine minus one, nitrogen एक एन टू अणु के रूप में लिया जा रहा है तो नाइट्रोजन के लिए जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो शून्य है। Nitrous oxide plus one, nitric oxide plus two, nitrogen trioxide plus three, nitrogen tetraoxide plus four और नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड प्लस फाइव। तो ये सारे जो अलग-अलग ऑक्सीडेशन स्टेट हम देखते हैं तो अलग-अलग यौगिकों में नाइट्रोजन कई प्रकार के ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर सकते हैं। अब हम विषम अनुपाती अपघटन अभिक्रियाओं के बारे में जानेंगे। तो नाइट्रोजन एवं फास्फोरस में देखा गया है कि ये अलग-अलग प्रकार के ऑक्सीडेशन स्टेट अलग-अलग माध्यम में भी दर्शा सकते हैं और एक ही रिएक्शन में उस एक तत्व के कई सारे ऑक्सीडेशन स्टेट हम देख सकते हैं। तो यहाँ नाइट्रोजन का सबसे पहले हम उदाहरण लेंगे कि नाइट्रोजन जो है वो प्लस वन से प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट तक जितने भी ऑक्सीडेशन स्टेट है उन सब में वो अम्लीय माध्यम में विषम अनुपातन अपघटन अभिक्रिया भी दर्शाते हैं। तो इसका एक उदाहरण है three H N O two is equal to H N O three plus two N O plus H two O. यहाँ पर जो नाइट्रस एसिड है इसमें nitrogen plus three oxidation state में है, जबकि नाइट्रिक अम्ल में जो नाइट्रोजन है वह प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट में है और नाइट्रिक ऑक्साइड में प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है। तो एक ही रिएक्शन में यहाँ पर हम देख रहे हैं एक ही तत्व अलग-अलग प्रकार के ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। फास्फोरस का उदाहरण हम देखेंगे तो उसमें भी ये पाएंगे कि अम्लीय माध्यम हो या फिर क्षारीय माध्यम हो तो माइनस थ्री से प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में वो अलग-अलग विषम अनुपातन अपघटन अभिक्रिया भी दर्शाते हैं। जैसे यहाँ पर four H three P O three is equal to three H three P O four plus P H three. तो यहाँ फास्फोरस की अलग-अलग ऑक्सीडेशन स्टेट देखिए। फर्स्ट यहाँ पर एच थ्री पी ओ थ्री में पी के लिए ऑक्सीडेशन स्टेट है plus three, S three P O four में ऑक्सीडेशन स्टेट पी का है प्लस फाइव और पी एच थ्री में पी के लिए ऑक्सीडेशन स्टेट है माइनस थ्री। तो इन दोनों उदाहरणों में हमने देखा कि विषम अनुपातन अपघटन अभिक्रिया, ये दोनों तत्व एक ही रिएक्शन में कई सारे ऑक्सीडेशन स्टेट ये शो कर सकते हैं। अगला गुण है बहुबंधता एवं रासायनिक क्रियाशीलता। इसका अर्थ है कि जो नाइट्रोजन है उसमें हमने देखा कि यह ट्रिपल बॉन्ड फॉर्म करते हैं, एन और एन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है। P pi P pi bonding बनाने की इसकी क्षमता होती है। इसके लिए जो बंधन ऊर्जा का मान है वो बहुत ही अधिक होता है, क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड से ये बॉन्डेड होते हैं तो इसको तोड़ने के लिए बहुत अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। नाइट्रोजन के लिए बंधन ऊर्जा का मान है 946 किलो जूल पर मोल। फास्फोरस पी फोर फॉर्म में पाया जाता है और ज़्यादा क्रियाशील होता है, जबकि नाइट्रोजन जो है वो अक्रिय होते हैं। इसका कारण ये है कि नाइट्रोजन, अ, प्रायः अक्रिय ही इसलिए होते हैं क्योंकि वही उसमें बंधन ऊर्जा का मान अधिक होता है, वे आपस में ट्रिपल बॉन्ड से बॉन्डेड होते हैं, जबकि फास्फोरस अधिक क्रियाशील होते हैं और ये चतुर्परमाणुक अणु के रूप में पाए जाते हैं। पी फोर के रूप में हम इसे देखते हैं। तो फास्फोरस में ये देखा गया है कि पी फोर में हम देखते हैं कि इसमें चारों परमाणु चतुष्फलक के शीर्षों पर स्थित होते हैं और आपस में जुड़े होते हैं। तो यहाँ फास्फोरस में एस पी थ्री जो संकरण है उसके कारण 109 डिग्री 28 मिनट का कोण बनना चाहिए, लेकिन यह अणु बहुत ज़्यादा तनाव युक्त होता है तो यहाँ पर जो बंद कोण का मान है वो 60 डिग्री का होता है और इस कारण से ये सारा जो अणु है पी फोर फॉर्म में जो हम देखते हैं फास्फोरस को, तो ये बहुत अधिक तनाव युक्त होता है। तो अधिक तनाव युक्त होने के कारण ये अणु सक्रिय होते हैं। वहीं जो लाल फास्फोरस होते हैं, लाल फास्फोरस एक सीधी श्रृंखला बनाते हैं, तो लाल फास्फोरस जो है वो, अ, दूसरे फास्फोरस की तुलना में थोड़े कम क्रियाशील होते हैं या निष्क्रिय होते हैं, क्योंकि जो लाल फास्फोरस होते हैं वो खुली श्रृंखला बनाते हैं। नाइट्रोजन के अलग-अलग जो ऑक्सीडेशन स्टेट हमने देखा कि नाइट्रोजन विभिन्न प्रकार के यौगिकों में परिवर्ती ऑक्सीकरण अवस्था भी दर्शाता है। तो कुछ उदाहरण हम देख लेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं सोडियम नाइट्रेट में plus five oxidation state, potassium nitrite में plus three oxidation state, sodium azide N A N three में minus one by three oxidation state, N two O nitrous oxide में plus one oxidation state, H N O three nitric acid में प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि नाइट्रोजन जो है वो अलग-अलग यौगिकों में अलग-अलग प्रकार की ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाती है। वहीं फास्फोरस में ये देखा गया है कि उसका आकार बड़ा है, तो यह पी पाई पी पाई जो अतिव्यापन है वो तो नहीं कर पाते हैं, लेकिन पी पाई डी पाई अतिव्यापन करके वो कई सारे यौगिकों का निर्माण कर सकते हैं। तो उसमें से कुछ उदाहरण है फास्फोरस ऑक्सोक्लोराइड, ये इस प्रकार का कंपाउंड है जिसमें पी पाई पी डी पाई अतिव्यापन होता है। तो उसका सूत्र देखिए, फास्फोरस ऑक्सोक्लोराइड। इसी प्रकार से ट्राईफेनिल आर्सीन और ट्राईफेनिल फॉस्फीन, ये भी P pi D pi bonding के कारण बन पाता है। यहाँ पर जो हम देख रहे हैं कि पी पाई डी पाई जो बॉन्डिंग है उसको शो करने के लिए नाइट्रोजन उपलब्ध नहीं होता है, क्योंकि नाइट्रोजन का आकार बहुत छोटा होता है और इसमें जो अतिव्यापन की सीमा है वो कम हो जाएगी। जैसे हम P pi D pi bonding जो करने वाले हैं वो अधिक परमाणु आकार जिनका है वे कर पाते हैं, जिनका आकार छोटा है वो नहीं कर पाते हैं। तो इस कारण से जो फास्फोरस के कंपाउंड या आर्सेनिक के कंपाउंड हमने देखे वो इसी कारण से है, क्योंकि वह P pi D pi bonding कर पाते हैं। हाइड्रोजन के प्रति क्रियाशीलता।